नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आज हम आपसे डिस्कस करने वाले हैं LIC Jeevan Kiran plan 870 versus LIC Jeevan Amar plan 855। दोनों ही LIC के शानदार termplan हैं। एक LIC Jeevan Kiran plan है जो अभी 2023 में रिसेंटली लॉन्च हुआ है, जिसमें आपका जो भी प्रीमियम है एक समय बाद आपको वापस मिल जाता है। एक LIC Jeevan Amar plan है जो भी LIC का पुराना termplan है, जिसमें आपका सिर्फ रिस्क कवर होता है, कम प्रीमियम में आप ज़्यादा रिस्क कवर करवा सकते हैं। दोनों ही प्लान हमने आपसे संक्षेप में डिटेल में डिस्कस किया है। कृपया करके आप इसे video को लास्ट तक देखें। video के पसंद आने पे लाइक भी करें और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब भी करें। Index LIC Jeevan Kiran plan 870 पहले हमने आपसे डिस्कस किया है। सेकंड LIC Jeevan Amar plan 855 हमने डिस्कस किया है। कृपया करके लास्ट में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोनों में से कौन सा प्लान आपको ज़्यादा अच्छा लगता है। नमस्कार दोस्तों, हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपसे डिस्कस करने वाले हैं LIC Jeevan Kiran plan table number 870। LIC ने नया termplan लॉन्च किया है जिसमें आपका प्रीमियम आपको रिटर्न मिल जाता है। तो कृपया करके video को लास्ट तक देखें, जिसमें हमने आपसे एग्जाम्पल, प्लान की डिटेल्स, एलिजिबिलिटी सारी चीज़ें शेयर की हैं। तो प्लीज़ video पसंद आने पे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब भी करें। नया प्लान एक और लॉन्च किया है LIC ने, धन वृद्धि प्लान, वो भी हमने एक video बना के हमारे चैनल पे आपसे शेयर किया है, आप वो भी चेक कर सकते हैं। LIC का ऑलरेडी एक प्लान चल रहा है, term plan LIC Jeevan Amar plan 955। इसमें आपका प्रीमियम रिटर्न नहीं मिलता है और एक स्पेसिफिक पीरियड के लिए आपका रिस्क कवर रहता है। लेकिन ये जो नया प्लान है LIC Jeevan Kiran plan, इसमें आपका जो भी प्रीमियम प्रीमियम है जीएसटी हटा के आपको आपके पॉलिसी टर्म के बाद रिटर्न मिल जाता है। Age and premium criteria, minimum age 18 साल है, मैक्सिमम एज पैंसठ साल है। पॉलिसी का टर्म आप 10 साल से 40 साल तक रख सकते हैं। प्रीमियम पेइंग टर्म दो ऑप्शन है इसके अंदर, आप इसमें सिंगल प्रीमियम का भी ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं और यदि आप चाहें रेगुलर प्रीमियम पे करना है आपको तो हाफ ईयरली या ईयरली ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। जो भी आपका पॉलिसी टर्म होगा वही आपका प्रीमियम पेइंग टर्म होगा रेगुलर प्रीमियम में। Maturity age, minimum maturity age 28 साल है, मैक्सिमम मैच्योरिटी एज 80 साल है। Sum assured criteria, minimum sum assured आप 15 लाख रुपए रख सकते हैं, मैक्सिमम लिमिट नहीं है, आपके फाइनेंशियल पोजीशन पे भी डिपेंड करता है ये। चलिए दोस्तों, इसे एग्जाम्पल द्वारा हम समझने की कोशिश करते हैं। नाम Vijay, age 30 years, sum assured जो रिस्क कवर है 50 लाख रुपए, पॉलिसी का टर्म 30 साल, प्रीमियम का टर्म भी 30 साल है। हमने इसमें रेगुलर ऑप्शन लिया है, प्रीमियम आप ईयरली या हाफ ईयरली पे कर सकते हैं। यदि अगर आप सिंगल प्रीमियम का ऑप्शन लेते हैं तो आपको one time single premium pay करना होगा।
तो दोस्तों 30 साल बाद आपका मैच्योरिटी अमाउंट क्या आएगा? जो भी आपने टोटल प्रीमियम पे किया है एक्सक्लूडिंग जीएसटी या राइडर प्रीमियम, एडिशनल प्रीमियम अगर आपका कोई चार्ज होता है तो वो एक्सक्लूड करके जो बेसिक प्रीमियम होगा वो आपका रिटर्न आ जाएगा इसमें। In case of death claim, यदि अगर दुर्घटना हो जाती है, डेथ हो जाती है व्यक्ति की, तो उसमें आपको क्या मिलेगा? सिंगल प्रीमियम के केस में आपका जो सम अश्योर्ड होगा, जो रिस्क कवर होगा 50 लाख रुपए का, वो मिलेगा। या यदि आपने जो सिंगल प्रीमियम पे किया है उसका 125% आपको मिलेगा। दोनों में से जो भी ज़्यादा होगा वो आपको डेथ क्लेम में मिलेगा सिंगल प्रीमियम के केस में। Death claim in case of regular premium जो आपका होगा हाईएस्ट ऑफ the below होगा। नंबर वन पे बेसिक सम अश्योर्ड, यानी कि आपने 50 लाख का जो सम अश्योर्ड है वो, या फिर seven times of annualise premium, जो आपका एनुअल प्रीमियम है उसका सात गुना हम करेंगे, वो वैल्यू अगर 50 लाख से ज़्यादा है तो वो मिलेगी। या यदि आपने जो प्रीमियम पे किया है 105% of total premium paid till the date of death, यदि जो भी प्रीमियम आपने पे किया है, मान लीजिए 20 साल के बाद कोई दुर्घटना होती है तो जो भी आपने प्रीमियम पे किया है बेसिक प्रीमियम का 105% हम करेंगे, जो वैल्यू आएगा बेसिक सम अश्योर्ड से अगर ज़्यादा होता है तो वो वैल्यू मिलेगा। इन तीनों में से जो भी वैल्यू हाईएस्ट होगा वो आपको पीछे नॉमिनी को मिलेगा डेथ क्लेम पे। Loan and surrender of policy in case of single premium any time during the policy tenure, जब भी आप सिंगल प्रीमियम पे करते हैं तो जो भी आपका, अगर आपको सरेंडर करना है तो आप कभी भी सरेंडर कर सकते हैं। रेगुलर प्रीमियम के केस में लोन फैसिलिटी दो साल बाद है, सरेंडर फैसिलिटी भी दो साल बाद है। लेकिन दोस्तों लोन लेने में या सरेंडर करने में आपको insurance की पॉलिसी कोई भी कंपनी को हो नुकसान होता है, तो इसे सबसे हमेशा लास्ट ऑप्शन रखें। इनकम टैक्स रिबेट प्रीमियम जो आप पे कर रहे हैं उसमें आपको एटीसी की छूट है। मैच्योरिटी का जो पेमेंट आएगा वो भी आपको मैच्योरिटी पे आपको टैक्स पेएबल नहीं होगा यदि आपका प्रीमियम पाँच लाख से कम रहता है तो। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये video आपको पसंद आया होगा, तो प्लीज़ इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद आपका हमसे जुड़ने के लिए। हेलो दोस्तों, आज हम आपसे डिस्कस करने वाले हैं LIC का जीवन अमर प्लान टेबल नंबर 955 best term plan of LIC। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आपसे शेयर करना चाहूँगा कि termplan होता क्या है। termplan एक ऐसा प्लान होता है जहाँ पे आप प्रीमियम पे करते हैं और व्यक्ति के ना रहने पे, उसकी मृत्यु होने पे पीछे नॉमिनी को एक लमसम अमाउंट प्राप्त होता है। इस प्लान के क्या-क्या लाभ हैं, क्या-क्या बेनिफिट्स आपको मिल सकते हैं, किस तरह से आप इस प्लान को लेते हैं तो आपको ज़्यादा लाभ होगा, हमने एग्जाम्पल द्वारा लास्ट तक आपसे शेयर किया है। कृपया करके इस चैनल को सब्सक्राइब करिए। बहुत सारे LIC के पॉपुलर प्लान्स हमारे चैनल पे हमने ऐड कर रखे हैं, आप चेक कर सकते हैं। video पसंद आने पे इसे लाइक भी करिए। चलिए इसे विस्तार में हम आपसे डिस्कस करते हैं। कैटेगरी दो कैटेगरी है, स्मोकर और नॉन स्मोकर की। जो स्मोकिंग करते हैं उनका प्रीमियम इसमें थोड़ा ज़्यादा आएगा, जो नॉन स्मोकर है, जो हेल्थी लाइफ जीते हैं, उनका प्रीमियम कम आएगा।
प्रीमियम ऑप्शंस, प्रीमियम आप ईयरली और हाफ ईयरली पे कर सकते हैं, क्वार्टरली और मंथली ऑप्शन नहीं है। पॉलिसी का टर्म 10 से 40 साल है, प्रीमियम का टर्म भी 10 से 40 साल है, लेकिन प्रीमियम में आपको चार ऑप्शंस मिलते हैं पेमेंट के। पहला ऑप्शन है सिंगल प्रीमियम, आप एक ही बार प्रीमियम जमा करवाएंगे और आपका रिस्क कवर रहेगा। दोस्तों कोशिश करिए कि मैक्सिमम जो 40 साल का कवर है वो आप लें, जिसमें आपका लंबे समय तक रिस्क कवर रहे। ऑप्शन टू रेगुलर प्रीमियम, 40 साल का आपका टर्म है तो 40 साल आपको प्रीमियम जमा करवाना होगा। Option three limited premium, term minus five years, 40 साल आपका टर्म है तो 35 साल जमा करवाना होगा। Option four limited premium, term minus ten years, 40 साल का टर्म है आपका तो 30 साल आपको प्रीमियम जमा करवाना होगा। आप अपनी सुविधा अनुसार चारों में से कोई भी एक ऑप्शन ले सकते हैं। एलिजिबिलिटी मिनिमम एज 18 साल, मैक्सिमम 65 साल, मैक्सिमम मैच्योरिटी एज 80 साल। 80 साल तक आपका रिस्क कवर रहता है इस प्लान में। मिनिमम सम अश्योर्ड 25 लाख का है, मैक्सिमम आपका फाइनेंशियल और हेल्थ कंडीशन के हिसाब से अंडरराइटर एक्सेप्ट करता है। सम अश्योर्ड दो तरह के हैं, लेवल्ड सम अश्योर्ड और इंक्रीजिंग सम अश्योर्ड। इसे हम आगे एग्जांपल द्वारा आपसे डिस्कस करेंगे। Accidental death and disability benefit rider 70 साल की एज तक आप इसका बेनिफिट ले सकते हैं। Sum assured, levelled sum assured, fix sum assured रहता है इसमें। अगर आपने 50 लाख या 1 करोड़ की पॉलिसी ली है तो ये फिक्स रहेगा आपका जो भी टर्म है उस टाइम तक। इंक्रीजिंग सम अश्योर्ड पहले 5 साल फिक्स रहेगा, फिर छठे साल से 10% बढ़ेगा और 15 साल तक ये 10-10% बढ़ के डबल हो जाएगा। चलिए इसे एग्जाम्पल द्वारा हम समझते हैं। आप इसमें देख सकते हैं 1 करोड़ का सम अश्योर्ड लिया है हमने, 5 साल तक 1 करोड़ रहेगा, छठे साल से 10% यानी कि 10 लाख रुपए बढ़ेगा और 15वें साल तक 10-10 लाख रुपए बढ़ के ये 2 करोड़ हो जाएगा। और ये आपका जो भी पॉलिसी का टर्म है 15 साल के बाद से लेके पॉलिसी के टर्म तक 2 करोड़ रुपए सम अश्योर्ड आपका रहेगा। चलिए दोस्तों एक एग्जाम्पल आपसे डिस्कस करते हैं। व्यक्ति प्रहलाद, एज 25 साल, सम अश्योर्ड 50 लाख, पॉलिसी का टर्म हमने 40 साल लिया है, मैक्सिमम जो हम ले सकते हैं, यानी कि 25 साल के प्रहलाद जी है, 40 साल का टर्म लिया है तो 65 साल तक का रिस्क कवर इनका रहेगा। हमने रेगुलर प्रीमियम का ऑप्शन सेलेक्ट किया है, 40 साल रेगुलर प्रीमियम पे करना होगा। ईयरली प्रीमियम सिर्फ पंद्रह हज़ार तीन सौ इक्कीस रुपये आएगा, यानी कि पंद्रह हज़ार तीन सौ इक्कीस रुपये पे करके आप 50 लाख का रिस्क कवर ले सकते हैं LIC के इस जीवन अमर प्लान में। मेच्योरिटी, दोस्तों ये termplan है, इसमें मेच्योरिटी कुछ भी नहीं होती है, ज़ीरो मेच्योरिटी। बीच वाला कॉलम आप चेक करेंगे, सेम व्यक्ति प्रहलाद 25 साल एज है, हमने सम अश्योर्ड बढ़ा के 80 लाख कर दिया है। 40 साल का पॉलिसी टर्म है, 40 साल हमने रेगुलर प्रीमियम के हिसाब से प्रीमियम पे करना होगा। प्रीमियम हमारा चौबीस हज़ार पाँच सौ तेरह रुपये बनेगा।
लास्ट वाले कॉलम में हमने सम अश्योर्ड को और बढ़ा दिया है। सेम व्यक्ति प्रहलाद 25 साल आयु, एक करोड़ का सम अश्योर्ड हमने लिया है। पॉलिसी का टर्म 40 साल है, प्रीमियम हमें 40 साल पे करना होगा। जो हमारा प्रीमियम बना है सत्ताईस हज़ार दो सौ उनतीस रुपये आएगा। तो आप अपने फाइनेंशियल कंडीशन और हेल्थ कंडीशन के हिसाब से जितना अधिक सम अश्योर्ड ले, लेना चाहे उस सम अश्योर्ड के हिसाब के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। In case of death claim, मृत्यु होने पे व्यक्ति की पीछे नॉमिनी को क्या मिलेगा? डेथ क्लेम होने पे hundred percent of sum assured मिलेगा। पचास लाख का एग्जाम्पल लें तो पचास लाख रुपए पीछे नॉमिनी को मिलेंगे। In case of accidental death तो पचास लाख रुपए एडिशनल मिलेंगे। तो दोस्तों ये राइडर लेना ना भूलें। सत्तर साल की एज तक, आयु तक आप इस राइडर का बेनिफिट ले सकते हैं। यानी कि एक्सीडेंटल डेथ होती है तो पीछे नॉमिनी को एक करोड़ रुपए प्राप्त होंगे। Income tax rebate and survival benefit, जो भी आप प्रीमियम जमा करवा रहे हैं इनकम टैक्स में एटीसी के अंतर्गत डेढ़ लाख रुपए तक की छूट है। termplan है, termplan में सर्वाइवल बेनिफिट्स, मैच्योरिटी बेनिफिट्स कुछ नहीं होता है, तो मैच्योरिटी आपकी ज़ीरो है। दोस्तों video पसंद आने पे इसे लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और भी LIC के इस तरह के पॉपुलर प्लान्स हमने हमारे चैनल पे आपसे डिस्कस कर रखे हैं। धन्यवाद, thank you.